अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं फरहान ज़ैदी और आप लोग देख रहे हैं Triangle Studio. Pakistan के शहर jaranwala में हालिया दिनों में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जहां पे बहुत सारे गिरजाघर और लोगों के मकाना जला दिए गए। Team Triangle Studio खुद भी इस वाक़ये की शदीद अल्फाज में मजम्मत करती है और इस दुख की घड़ी में हम अपने मसीह भाइयों के साथ हैं। आज की इस video में हम लोगों से बात करेंगे कि आम पाकिस्तानियों और आम इंसान इस हवाले से क्या तासुरात रखता है। तो इस video को एंड तक ज़रूर देखिएगा और हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
मोहम्मद खालिद नईम।
खालिद साहब, अभी हालिया दिनों में jaranwala में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया, आपकी फील्ड में वो होगा यही, तो इस हवाले से क्या कहते हैं आप?
मैं इस हवाले से ये कहना चाहूँगा कि ये जो वाक़या पेश आया है ये नहीं होना चाहिए था ऐसा, इसलिए कि इस्लाम हमें इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता कि किसी भी जो है अक़लियती बिरादरी को जो है या उसके मसालिक को जो है छेड़ा जाए।
खालिद साहब, लेकिन एक जनरली लोगों का वहाँ पे तासुर बनाया गया है कि कुरान की बेहुरमती की गई है, इसके ऊपर लोग जो है मुश्तइल हो गए और इसके बाद ये वाक़या हुआ। तो इसके बाद मतलब कहने की बात यह कि एकदम ये तासुर बना लेना और तहकीक किए बगैर हमला कर देना, तो इस हवाले से क्या कहेंगे, मतलब कि क्या है ये?
नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। जब तक किसी चीज़ की तस्दीक ना हो जाए और जब तक जो है इंसान खुद अपनी आंखों से ना देखे है ना, तो इस किस्म की जो है हरकत करना जो है वो बेसूद है। और उसके लिए जो है इस्लाम जो है उसने उसमें मना किया है कि जब तक आप कोई तहकीक ना कर लें तो आप उसके ऊपर कोई रद्द अमल ज़ाहिर ना करें।
तो एज अ पाकिस्तानी और एज अ मुसलमान, पाकिस्तानी ऐसे होने की हैसियत से हमारे मुल्क में ये वाक़या हुआ है और मुसलमान होने की हैसियत से हम लोग ये देख रहे हैं कि गैर कम्युनिटी के साथ ऐसा हुआ है, तो आपका अपने जो तासुरात हैं बस आप हमें फाइनली वो बता दें कि आप क्या समझते हैं इस बारे में।
नहीं, मैं तो इस बारे में ये समझता हूँ कि ये जो कुछ हुआ ये अच्छा नहीं हुआ और मैं इस चीज़ की बहुत ज़्यादा मजम्मत करता हूँ और मुझे इस चीज़ का अफसोस है कि उनके साथ जो भी हुआ वो नाजायज़ हुआ है।
आ, ऐसा होना नहीं चाहिए था क्योंकि हमारा जो मज़हब इस्लाम है वो एक पुरअमन मज़हब है और इसकी मैं ख़ुद भी मज़म्मत करता हूँ। हमारे तमाम लोग जो पाकिस्तानी हैं उन्होंने भी मज़म्मत की है इसमें। देखें, अक्सरियत जो है हमारे माशरे में या हमारे मुल्क में वो नौजवान लोगों की ज़्यादा है और कुछ जो है नासमझ लोगों के उसमें ये एक आ जाते हैं और फिर वो उनका आला कार बन जाते हैं और जिससे हमें और पूरे यानी हमारी कौम को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। आ, होना तो ये चाहिए था कि हमारा जो कुरान पाक की जो बेहुरमती इससे पहले जो इल्ज़ाम था या सही बात थी उसकी तहकीकात होनी चाहिए थी। वो असल मसला दब गया और हम लोग जो है देखें मुफ्त में बदनाम हुए। इसमें बात वही आ जाती है कि ये लोग आला कार बन जाते हैं बहुत जल्द और यही हमारे लिए नुकसानदेह होती है कि बग़ैर किसी तहकीक के हम लोग बस शुरू हो जाते हैं।
Pakistan में मौजूद मसीह बरादरी के लिए कोई पैगाम?
मसीह बरादरी के लिए यही पैगाम है कि हम सब इकट्ठे मिलजुल के रहना चाहते हैं और हम लोग रहेंगे और ये लोग बिल्कुल आज़ाद हैं ना हमारे दिलों में या कोई भी मुसलमान जो हमारे आ, साथ हैं किसी के भी दिल में आप लोगों के लिए बिल्कुल भी ऐसी बात नहीं है कि जो है नफ़रत हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये सिर्फ कुछ शरपसंद अनासर की वजह से ये वाक़या हुआ और इससे पहले भी वाक़यात होते रहे हैं। अक्सरियत मैं कहता हूँ 99 परसेंट हमारे जो मुस्लिम कम्युनिटी है वो इस चीज़ में नहीं है, सब समझदार लोग हैं, सिर्फ कुछ लोग हैं जो आलाकार बन जाते हैं दुश्मनों के।
सैयद ज़ुल्फ़िकार शाह।
ज़ुल्फ़िकार भाई, अभी हालिया दिनों में जो jaranwala waqia पेश आया, क्या कहेंगे इसके बारे में?
जनाब, जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम होगी। दरअसल हमारे एक अपनी ज़बान है, उसमें कहते हैं कि हवे का हवा ही बिगड़ा हुआ है। असल में हुआ यही है कि ये मालूम नहीं था इन लोगों को हुआ क्या है, जिनको पता ही नहीं है हुआ क्या है। और अब ये इन्होंने जब केस किया है, जो हम जो मैंने सारा मैं डिटेल जो मैंने देख ली है उसके बाद ये कहना चाह रहा हूँ कि जब ये मामला हो चुका था तो उसके बाद तो उनको चाहिए ही नहीं था कि ये हंगामा आराई होती, ये करते। अब यहाँ पर केस वहाँ पर चल रहा है, वो गए में अपना थाने में रिपोर्ट हो रही है, या हमारे काजी भी बैठे हुए हैं, सब मौलवी बैठे हुए हैं, सब मामलात वहाँ पर हो रहे हैं, तो इनको नहीं चाहिए था कि ये इस तरह से हंगामा आराई करते। और मैं समझता हूँ कि ये जिन्होंने भी हंगामा किया है, जो चर्च जलाया है या अंदर जो भी नुकसान किया है, हमारे जो मसीह बरादर हैं उनका किया है, ये आ, मैं नहीं समझता मुसलमान होंगे वो, आ, लाजमी वो शरपसंद अनासर होंगे जिन्होंने ये काम किया है। हम लोगों को समझना चाहिए ना, आ, एक मुसलमान नहीं कर सकता और मैं समझता हूँ पाकिस्तानी भी नहीं कर सकता, ना Pakistan का कोई इसमें फ़र्द इन्वॉल्व है किसी भी अदारे से या किसी भी तरह से, और इसी तरह से हमारा कोई मुस्लिम भी ऐसा नहीं हो सकता। ये सब शरपसंद अनासर का जो है ना मामला है, इन्होंने किया है, तो इसकी जितनी मजम्मत करें हम सब मुस्लिम भाई मिलकर तो वो कम हो।
यार ये बिल्कुल ही जहालत का एक रुतबा था इस लोग में, जहालत इंसानों के अंदर भरी हुई है, इंसानियत किसी के अंदर थी नहीं कुछ। यार वो भी अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं जैसे दूसरे मुल्कों में हमारे मुसलमान बसर करते हैं। आज़ाद मुल्क है हमारा, काफ़ी व्लॉगर्स आप देख सकते हैं गैर मुल्की आए हुए हमारे Pakistan के अंदर आज़ाद घूम रहे। कुछ तो ऐसे ऐसे प्रैंक्स वीडियोस करते हैं कि उनके पास जेब में सुबह निकलते तो एक रुपया नहीं होता है, और जब निकलते तो माशाल्लाह से फिर रात को आते बोलते हैं Pakistan की आवाम कितनी अच्छी है, हमारे पास कुछ था भी नहीं, हमें कितनी इज्जत दे के खिला पिला के भेजा।
यार बीइंग अ मुस्लिम हमें देखा जाए तो ये गलत चीज़ है, क्योंकि ना हमें इस चीज़ की इजाज़त इस्लाम देता है और ना हमें ख़ुद से करना चाहिए ये।
ठीक है, ठीक है,
मतलब मेरी नज़र में ये गलत है कि आप कानूनी कार्रवाई करते हो उनके ख़िलाफ़, आप ख़ुद से मतलब कानून अपने हाथ में लेने वाली बात है ये। मैं अपने मैं अपने नज़रिए से देखा जाए तो मैं ये गलत चीज़ हुई है बहुत, क्योंकि लोग जैसा हमारे साथ करते हैं अगर हम भी उनके साथ वैसा करेंगे तो हम में और उनमें फ़र्क क्या रह जाएगा।
ठीक है।
ये चीज़ गलत है।
हाफिज़ उमैर। यार ये तो बहुत गलत किया है, क्योंकि इसकी तहकीक पहले करनी चाहिए थी कि उस बंदे ने वाकई कुरान पाक की बेहुरमती की है, कुरान पाक जलाया है या जो भी किया उसने, अगर उसने वाकई किया है और
तो अमल सिर्फ उस बंदे के साथ होना चाहिए था,
उस बंदे के साथ होना चाहिए था। और दूसरी बात यह कि ये कानून कानून के हवाले ये जी बिल्कुल।
क्या चाहिए था उस बंदे को।